नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आपके अपनी शुभचिंतक वीना शर्मा। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। कार्तिक पूर्णिमा भगवान विष्णु को समर्पित पूर्णिमा और इसी के साथ ही भगवान शंकर को भी समर्पित पूर्णिमा। भगवान भोलेनाथ ने भी इस दिन दैत्य त्रिपुरा का त्रिपुरासुर का वध किया था, इसलिए इसको देव दिवाली के रूप में मनाया जाता है। दीपावली वो थी भगवान प्रभु प्रभु श्री राम की और ये देव दिवाली सभी देवताओं की इसलिए मनाई जाती है। तो इस दिन बहुत ज़ोर शोर से पूरे भारत में उत्सव की तरह मनाया जाता है। गंगा के घाट पर बहुत सारे दीपक दान किए जाते हैं और दीपक दान करना उस दिन अपने आप में बहुत महत्व है। दीपक का ही उपाय मैं आज आपको बता रही हूँ। देव दिवाली के दिन आपको एक ऐसे अलौकिक और अद्भुत दीपक का उपाय बता रही हूँ जिससे आपके घर के सब प्रकार के रुके हुए काम, मैं तो आपको बताती हूँ हमेशा कि विवाह का अगर कार्य रुका हुआ है, रिश्तों का रुका हुआ है, बच्चों के नहीं कोई काम बन रहे हैं, बहुत लंबे समय से अटके हुए ये काम हैं, वो विवाह संबंधी जो मांगलिक कार्य हैं वो तो रुके हुए हैं, वो तो शुरू होंगे सो होंगे। इसके साथ ही अगर आपके और भी कोई रुके हुए काम हैं किसी भी प्रकार के जीवन में, जितनी भी समस्याएं हैं, जो रुके हुए काम हैं, वो सब शुरू हो जाएंगे। मैं कह रही हूँ कि माँ इस उपाय को अवश्य करें, ज़रूर करें। और इस उपाय को करने के लिए आपको जो बता रही हूँ समय, उस समय के अनुसार करिएगा। एक तो एक तो जो पूर्णिमा है वो शुरू हो रही है सात नवंबर को शाम को चार बजकर पंद्रह मिनट पर शुरू हो रही है और ये समाप्त हो रही है आठ नवंबर को चार बजकर इकतीस मिनट पर। तो आठ नवंबर को ग्रहण भी है, चंद्र ग्रहण है, <clears throat> इसलिए सात नवंबर को देव दिवाली यानी कि कार्तिक पूर्णिमा एक तरह से मनाई जाएगी। और इसके साथ ही शाम को इसका पूजा का जो समय रहेगा सात नवंबर को पाँच बजकर चौदह मिनट से लेकर सात बजकर उनसठ मिनट तक रात को रहेगा। आपको दो घंटे पैंतीस मिनट मिलेंगे पूजा करने के। इस दौरान आपको ये दीपक जला देना है जो मैं अलौकिक और बहुत ही विचित्र दीपक आपको बता रही हूँ। इस दीपक को मैं चाहूँगी कि मदर लोग अगर सुन रही हों, बच्चे अगर को सुन रहे हैं जिनका विवाह नहीं हो रहा है, तो वो चाहें तो ऐसा दीपक निरंतर हमेशा जलाएं, आपकी हर मनोकामना पूर्ण होगी, आप हर दुख से, परेशानी से, कष्ट से बाहर निकलेंगे, आपके सारे रुके काम बनेंगे। और अगर आप देव दिवाली के दिन ही इसको जलाएं तो बहुत अच्छी बात है। सबसे पहले मैं कहूँगी आपको इसके लिए चाहिएगा <clears throat> मोली का धागा। मोली जो नाड़ा बांधने का होता है हाथ पर, अपने पूजा पाठ में बांधते हैं, ये धागा चाहिए।
और इसके साथ चाहिए आपको चंदन, सफ़ेद या पीला, पाउडर के रूप में बाज़ार में मिलता है, लेकिन अच्छा हो, शुभ हो, शुद्ध हो, वैसा आपको चंदन चाहिएगा। और इसके साथ ही चाहिएगा आपको गुलाब जल, थोड़ा सा थोड़ा सा गुलाब जल चाहिए आपको। गुलाब जल अगर आपके पास ना हो, देखिए मैं एक बात बता रही हूँ आपको, गुलाब जल अगर आपके पास अवेलेबल हो घर पर तो बहुत अच्छी बात है। आजकल सब बच्चे, बेटे बेटियाँ सब रखते हैं घर में गुलाब जल अपने ब्यूटी प्रोडक्ट, ब्यूटी के ध्यान के लिए। और अगर आपके पास ना हो गुलाब जल तो आप क्या करिएगा, एक गुलाब ले आइएगा और उसको मसल करना, थोड़ा सा अंगुलियों का दबाव दे के थोड़ा सा दो चार बूंद उसकी रस की निकाल लीजिएगा। रस के निकालने के बाद आप लीजिएगा एक कटोरी में जल, थोड़ा सा गंगा जल, विशेष तौर से कहूँगी गंगा जल लीजिएगा, दूसरा जल मत लीजिएगा। थोड़ा सा एक दो चम्मच हो ज़्यादा से ज़्यादा, दो चम्मच गंगा जल लीजिएगा। उसमें ये गुलाब जल या तो डालिएगा या गुलाब की पत्तियों से आपने निचोड़ा हुआ रस है उसको डाल दीजिएगा। उसमें डाल दीजिएगा आप ये थोड़ा सा दो तीन चुटकी चंदन का पाउडर, सफ़ेद चंदन का पाउडर हो तो बहुत अच्छी बात है, पीला भी हो सकता है, आप चंदन डाल देना। <clears throat> डालने के बाद आपको अब जो मोली है वो मोली की आपको दो या तीन तार लेने हैं, यानी कि जो चार पांच पतले पतले तार का एक धागा होता है ना, वैसे तीन तार, तीन धागे ले लेने हैं उस तरह के, लेके उनकी एक चोटी बना लेनी है। जिस तरह आप चोटी बनाते नहीं हैं उस तरह से एक चोटी बना लीजिएगा। वो चोटी बना के उसको जितनी आपको बत्ती चाहिए, आपके दीपक में जितनी बत्ती चाहिए, दीपक बड़ा हो छोटा हो कोई भी हो, आपका दीपक मिट्टी का भी हो सकता है, आपका दीपक आटे का भी हो सकता है। विशेष तौर से आप जानते हैं सभी के मनोकामना पूर्ति के लिए आटे का दीपक बनाया जाता है, और अगर आप आटे का ना बना पाएँ तो कोई बात नहीं, आप मिट्टी का दीपक भी ले लीजिएगा। और आपको इस बत्ती को जो है आपको शाम को जलाने से पहले सुबह में, कल की तारीख में सुबह में सात तारीख को सुबह इस बत्तियों को दो या तीन जितनी भी बने, आपको तो एक बार एक ही चाहिएगी, लेकिन जितनी ज़्यादा बन जाए आगे भी आप हमेशा के लिए भी जला सकते हैं इन बत्तियों को, और कुछ समय यानी कि ग्यारह दिन या इक्कीस दिन भी जला सकते हैं अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए। इन जो जितनी भी बत्तियां बन जाएं वो चोटी गूंथी हुई, उसको आप <clears throat> जितनी बत्ती चाहिए उतनी काट के और उस गंगा जल और जो उसमें गुलाब जल और उसमें जो पाउडर डला हुआ है चंदन का, उसमें भिगो दीजिएगा। पंद्रह बीस मिनट भीगी रहने दीजिएगा। भीगने के बाद उनको बाहर निकाल लीजिएगा, थोड़ा सा धूप में, हवा में, किसी चीज़ में रख दीजिएगा। वो आपके आधा घंटा घंटा में सूख जाएंगी, कड़क हो जाएंगी एकदम।
कड़क होने के बाद वो जब कड़क हो जाए तो उसको निकाल के दीपक में रखिएगा। आपके पूजा घर में भोलेनाथ के आगे चित्र हो भोलेनाथ का तो शिवलिंग रखते हो आप तो जो भी हो उनके आगे, भोलेनाथ के आगे ये दीपक आप प्रज्वलित करिएगा। मैं मदर से कह रही हूँ, अपने बेटे का विवाह नहीं हो रहा तो उसकी मनोकामना पूर्ति के लिए, बेटी का नहीं हो रहा तो उसकी मनोकामना पूर्ति के लिए। अब इस दीपक, अलौकिक दीपक इतनी तेजों में चंदन और गुलाब जल से सभी देवी देवताओं, कोई भी देवी देवता हो आपके, मैं तो ये कहूँगी कि अगर भोलेनाथ आपके अवेलेबल ना हो, चित्र ना हो, कुछ ना हो, जो भी देवी देवता हो आपको, आप जिसको भी मानते हो, आपके चित्र घर में हो, विशेष तौर से तो भोलेनाथ की, विष्णु भगवान की पूजा होती है, लेकिन जिसका भी आपके पास हो उसके सामने इस दीपक को एक बार जला के देखिएगा। आप आप जला के देखें ये दीपक, फिर देखें कि चमत्कार किस तरह से होता है। और अगर आपने इसी तरह की बत्तियां बनी हुई, जो बचेगा जल आपके पास इसी तरह का, उसमें आप और अन्य बत्तियां भी भिगो सकते हैं और उन सभी बत्तियों को ग्यारह दिन या इक्कीस दिन के लिए जला सकते हैं आप। तो ये दीपक आप जलाकर देखें भोलेनाथ के आगे या विष्णु भगवान के आगे या अन्य कोई देवी देवता है उनके आगे, अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए। अच्छा, आप विवाह की मनोकामना पूर्ति के लिए इसको जलाएं, आपकी कोई अन्य और मनोकामना है तो उसके लिए भी आप ये अलौकिक और अद्भुत दीपक दीपक जला के देखें। इस बत्ती का बना हुआ दीपक जला के देखें, आपकी सारी मनोकामना पूर्ण होगी। और बच्चों के विवाह के जो रुक गए हैं ना काम, ये तो सवाल ही नहीं पैदा होता कि रुक जाएं फिर बाद में। आप एक बार जला जला के देखें। कल का दिन तो विशेष दिन है, इस दिन का किया हुआ ये उपाय बहुत चमत्कारी है और आगे आप इसको निरंतर जारी रखते हैं ग्यारह इक्कीस दिन के लिए, फिर तो आप भूल जाइए कि बच्चों के विवाह की देरी हो रही है, नहीं होगी और तुरंत विवाह योग बनेंगे, तुरंत बच्चों के मांगलिक कार्य आपके घर में शहनाइयाँ बजेंगी, शुभ कार्य शुरू हो जाएंगे। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हों तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो कमेंट बॉक्स में जय भोलेनाथ, जय विष्णुदेव अवश्य लिखें। Thanks for watching.